सो हे गाइस, मेरा नाम है SAFAL BISEN और लास्ट का जो वीडियो था वो यहीं से कट गया था, ठीक है, बट कोई नहीं, Part-3 बना देंगे हम। अ, तो ये आपका linear differential equation of second order है, ठीक। अब ये देखिए थ्योरम है, ये थ्योरम आपको रटनी पड़ेगी और इस थ्योरम को रटे रहेंगे तो आपके क्वेश्चन सॉल्व करने का मेथड भी एकदम सेम रहता है जैसा इस थ्योरम को सॉल्व करने का प्रूफ है, ठीक है ना। तो एकदम सेम रहता है, आप एक बार पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। ये रॉन्स्कियंस ऑफ टू फंक्शन, ये जो रॉन्स्कियंस की तीन थ्योरम है ना, थ्योरम 1, थ्योरम 2 और ये थ्योरम 3, इन तीन थ्योरम में से एक थ्योरम 100% या कह सकते हो बहुत चांसेस हैं इनके आने के, ठीक। इन ये थ्योरम्स आने के बहुत चांसेस रहते हैं, इन थ्योरम्स को डायरेक्ट ये थ्योरम्स की स्टेटमेंट या प्रूफ करने को कह देता है, ठीक। तो इनको आपको रट के जाना है ये तीन थ्योरम, भले ही बाकी थ्योरम ये वो जहाँ से राइटिंग वाला जो पेजेस हैं, थोड़ी सी गंदी राइटिंग जहाँ पे है, उसके बाद से जो नोट्स हैं आपकी उनकी बात, उन थ्योरम्स की बात कर रहा हूँ, उसके बाद से जितनी भी थ्योरम्स आई हैं इस नोट्स में आपके, उनमें से ये तीन थ्योरम सबसे इंपॉर्टेंट हैं, ठीक, ये वाली, ये वाली और ये वाली। अब इसके बाद ये देखिए homogeneous linearly linear differential equation of second order with constant coefficients, यानी कि होमोजीनियस लीनियरली differential equation को सॉल्व करने का तरीका ये बताया है, ठीक। और फिर ये मैंने ये तो बताया है, और फिर ये मैंने एक्सप्लेन, मतलब एक्सप्लेन भी किया है, अपने लिए एक्सप्लेन किया था कि बाद में जब रिवाइज करने बैठूंगा तो ये सब अपनी लैंग्वेज है, तो आप एक बार अगर इसको पढ़ोगे तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा, ठीक है। फिर ये, ये केस 2 है, केस 2 के लिए भी हमने ये देखिए अपने इसको ज़रूर पढ़िएगा, ये सब समझ के आपको खुद से पढ़ के समझना होगा, ठीक है ना। अब ये है, ये फिर आपका ये 5.4 एक्सरसाइज को क्वेश्चन नंबर 1 2 6 7 है ना, 9 10, तो इतने क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं, इसी क्वेश्चंस में से आएंगे, ठीक। फिर क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 6.3, तो अब ये मत देखिएगा कि ये आपका एक्सरसाइज 5.4 है फिर उसके बाद जस्ट एक्सरसाइज 6.3 आ गई, ठीक। इस नोट्स का कोई रीज़न है जो इस सीक्वेंसेस में ये चीज़ें लगी हैं, ठीक। तो थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिएगा कि आप अपने खुद के सीक्वेंस बनाने के चक्कर में ना पड़िए, जिस सीक्वेंस में है उसी सीक्वेंस में पढ़ेंगे तो आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे चीज़ों को और बहुत अच्छे से टैकल कर ले जाएंगे अपना क्वेश्चन पेपर। आपको बस थोड़ा सा धैर्य रख के टाइम देना होगा इस नोट्स पे। ये सारे क्वेश्चंस कराए, question number 14, question number 3, question number 5 है ना, क्वेश्चन नंबर 1 2, फिर ये थ्योरम है, ये भी इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ठीक। ये देखिए general solution of differential equation this where R x, ये बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ठीक है ना। ये नॉन होमोजीनियस, अभी हमने क्या पढ़ा था, होमोजीनियस लीनियर differential equation को पढ़ने के लिए, अब non homogeneous linear differential equation of second order को सॉल्व करने के लिए ये थ्योरम, मतलब ये तरीका है, मतलब समझाया गया है। और फिर ये थ्योरम थी, थ्योरम का प्रूफ है, ठीक। ये पूरी बड़ी सी थ्योरम है, यहाँ से लेके ये देखिए यहाँ तक पूरा गई है, तो ये आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ तक I think आपका यूलर्स कॉची इक्वेशन भी होगी, हम्म, इसी में आएगी, आगे आएगा। तो यूनिट थ्री ही चल रही है अभी तक ये सब आपकी, ठीक। अब यहाँ पे ये देखिए यूनिट थ्री में ही आपका आता है क्या, होमोजीनियस लीनियर differential equation हो गई, लीनियर डिपेंड एंड इंडिपेंडेंट सॉल्यूशन हो गया, fundamental system of solution, system of solutions पीछे है, इक्वेशन विद कांस्टेंट कोफिशिएंट्स, ये देखिए ये सब आपका यहाँ इसमें है। यहाँ से वेरिएशन ऑफ पैरामीटर दिखा, यहाँ होमोजेनियस लीनियर differential equation और ये सब तो आपने अभी दिखा दिया मैंने आपको। वेरिएशन ऑफ पैरामीटर, तो ये देखिए वेरिएशन ऑफ पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट हर साल इससे क्वेश्चन आते हैं एक, ठीक। तो वेरिएशन ऑफ पैरामीटर को करने का तरीका है ये आपके पास, इसको समझना पड़ेगा आपको पढ़ के। एक्सरसाइज 5.5 से वेरिएशन ऑफ पैरामीटर के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सब इसमें हमने सॉल्व भी किए हैं, आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर टू, फिर ये है आपका क्वेश्चन थ्री, ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो आपको खुद से प्रैक्टिस कर करके देखना होगा तभी आप सीख पाओगे। क्वेश्चन नंबर एट जो कि इंपॉर्टेंट भी है, है ना। और फिर ये देखिए यहाँ पे आपका एक ट्रिक टू लर्न भी है, the format of equation if differential equation is of second order like this. इस तरह की सेकेंड ऑर्डर की differential इक्वेशन होगी तो ये देखिए मैंने अपनी लैंग्वेज में जिससे मुझको याद रहे या मैं सॉल्व कर ले जाऊँ पूरा बना के लिखा है। हमको इस केस में दो इक्वेशंस बनानी पड़ती हैं, ठीक, बनानी पड़ती थी ये और ये, इसका तो पूरा ये एक्सप्लेन है आपका, आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। फिर आता है 6.4, इसी तरीके से बस प्रैक्टिस हो रही है अब ये, यहाँ तक भी तो क्वेश्चन ही सॉल्व हो रहे थे, अब यहाँ पे भी बस प्रैक्टिस हो रही है, ये देखिए। अब यहाँ पे आता है आपका अनडिटरमाइंड कोफिशिएंट मेथड, ठीक। और I think ये देखिए यहाँ पे लिखा है आपका मेथड ऑफ अनडिटरमाइंड कोफिशिएंट, तो ये भी आपके सिलेबस में है, ठीक। तो ये आपको पढ़ना है, ये कंडीशंस है, आपको पहले पढ़ना होगा कि आर एक्स अगर R x to the power n के फॉर्म में है तो फॉर्म ऑफ पर्टिकुलर सॉल्यूशन इस फॉर्म का होगा, और कंडीशन क्या होंगी, when zero is not root of auxiliary equation, जो आपकी ऑक्सिलरी इक्वेशन होगी उसका जो रूट होगा वो जीरो नहीं होगा, ठीक। और when zero is root of auxiliary equation and occurs alpha times, ठीक, अगर जीरो उसका रूट है और अल्फा टाइम्स अकर हो रहा है तब ये होगा उसका पर्टिकुलर सोल्यूशन, और अगर जीरो उसका रूट नहीं है तब उस केस में ये होगा उसका पर्टिकुलर सोल्यूशन, जब आर एक्स हमारा ये होगा, ठीक। आप सबको पता है ना ये आर एक्स, इस आर एक्स की बात कर रहा है, ये जो एक तो थ्योरम थी मैंने कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये वाली थ्योरम है, ये जो आर एक्स है इसकी बात कर रहा है, ठीक है ना ये। तो ये आर एक्स अलग अलग तरीके के आर एक्स मिलेंगे तो उसके लिए अलग अलग है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर टू ये सॉल्व कराया गया है, क्वेश्चन टू है, क्वेश्चन थ्री है, क्वेश्चन फाइव, ठीक, क्वेश्चन एट। और इजी है, इतने बड़े बड़े सॉल्यूशन देख के डरिएगा मत, बहुत इजी है, मैं बता रहा हूँ आपको, बस कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। फिर आता है इनवर्स ऑपरेटर मेथड। ये देखिए parameters and operators for determining particular integrals, ये भी होगा मेरे ख्याल से आपके सिलेबस में हंड्रेड परसेंट। हम्म, है, ये है आपके सिलेबस में, ठीक है ना। तो कोई कंफ्यूजन में मत रहिएगा, इसको भी आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। ये आपका six point five, three, five ये सब सॉल्व करनी पड़ेंगी आपको। एक्सरसाइज का सिक्स, एक्सरसाइज सेवन है ना, एट्थ, ये देखिए एट्थ कितना बड़ा है क्वेश्चन इसका। और यहाँ पे मैंने देखिए समझाने के लिए लिखा भी है कि अगर डिनोमिनेटर में F D, F, F D मतलब function of D, D square के फंक्शन की तरह नहीं आता है तो उसके कंजुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके, यानी कि जो डिनोमिनेटर है उसी के कंजुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके डी स्क्वायर के फंक्शन के रूप में लाने की कोशिश करना पड़ेगा हमको इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक। पढ़ोगे तो आप समझ जाओगे क्योंकि वो इस तरह से बनी ही है नोट्स, ठीक। अब ये कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये प्रॉपर्टी वन, ठीक है ना, प्रॉपर्टी टू, इस प्रॉपर्टीज़ को आपको रटना होगा तभी आप क्वेश्चंस फिर सॉल्व कर पाओगे आगे की एक्सरसाइज के। जैसे क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, है ना, क्वेश्चन नंबर इलेवन हो गया, ट्वेल्व हो गया, थर्टीन हो गया। तो सारे क्वेश्चन देखिए इसमें maximum to maximum questions provide करवाए गए हैं। ये आती है आपकी यहाँ से Euler's Cauchy equation, coefficients are variable. ये देखिए यहाँ पे लिखा है यूलर्स कॉची इक्वेशन, तो वेरिएबल कोफिशिएंट्स के लिए है ये, ठीक। ये आपको बताया है कि किस तरह से सॉल्व करना है कोई भी इक्वेशन को। कंसीडर differential equation, इस फॉर्म में कोई differential equation है तो पहले ये बताता है आपको और उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं हम नोट्स में। Example 6.24, example 6.25 and question 1 2 3 4 5, सिर्फ इतना क्वेश्चन ही प्रैक्टिस करें करने हैं एक्सरसाइज 6.6 के लिए, ठीक। इसके आगे के क्वेश्चंस ना ही क्वेश्चन पेपर में आते हैं और बहुत लेंदी होते हैं, है ना। लेंदी क्या मतलब, अब प्रैक्टिस करनी है तो आप पूरे ही बुक लगा डालो, लेकिन उतना वर्थ it नहीं होगा। बाकी पेपर्स भी आपको संभालने हैं, ज्योमेट्री, रियल और आपके PHYSICS और जो भी तीसरा पेपर है उसको भी संभालना है। तो इतने क्वेश्चंस ही लगा लीजिए, इनफ रहता है, क्योंकि इन्हीं क्वेश्चन शुरू के छः क्वेश्चंस में से ही आते हैं, ठीक। और ये देखिए, ये मैंने शॉर्ट जो भी लिखा है इसको पढ़िए, आपको समझ में आएगा आराम से।
क्वेश्चन नंबर थ्री फोर, ठीक, क्वेश्चन टू लगाने की कोशिश की थी, ठीक है ना, देख लीजिएगा जितने क्वेश्चंस हैं उतने इनफ हैं। अब आता है सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस। यहाँ पे ये देखिए आपका ये भी होगा सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस होना चाहिए वैसे तो, क्योंकि इंपॉर्टेंट था ये। हम्म, ये देखिए ये यूनिट फोर से आ जाता है अब ये, ठीक, linear system of differential equations, system of linear equations, ठीक है ना, ये वही है विद कांस्टेंट कोफिशिएंट्स, यही है ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस, ठीक। तो इनको सॉल्व करने का तरीका, consider system of equations is in the form of this. अब एक आपको डिफरेंशियल इक्वेशन दी है, दूसरी दी है, तीसरी दी है, चौथी दी है, इस तरह से एन इक्वेशंस दी हैं। तो ये देखिए इसमें एक दी है, दो दी है, अब इनको सॉल्व करके सॉल्व करना है, ठीक है ना, इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना है। तो ये देखिए बताया है किस तरह से सॉल्व होगा, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन टू, ठीक है ना, क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो चार क्वेश्चन है और आप आराम से उसको सॉल्व कर करके प्रैक्टिस कर सकते हो। अब बात आती है एक्सरसाइज 4.3 की, क्योंकि एक्सरसाइज 4.2 ही तक अभी तक सॉल्व था। अब एक्सरसाइज 4.3 यहाँ से जो है, है ठीक, तो एक्सरसाइज 4.3 को आपको यहाँ से पढ़ना पड़ेगा, सिंगुलर सॉल्यूशन की जिसमें बात करते हैं। तो method for finding singular solution, एक होता है पी डिस्क्रिमिनेंट मेथड, एक होता है सी डिस्क्रिमिनेंट मेथड, ये आपका दोनों ही समझाया गया है और फिर क्वेश्चंस भी लगवाए गए हैं। थर्ड है, सेकंड है, है ना, सिक्स्थ है, और फिर आइसोक्लाइंस का टॉपिक, और फिर ये आपका ख़त्म, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम आपको बता दें कि आपको रिवीजन करना कैसे है। पहली बात तो क्या करना है, सबसे पहले देखिए कोशिश करिएगा कि आपको यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री, ठीक, और यूनिट फोर, यूनिट फोर में जो आपका ये वाला linear system of differential equations with constant coefficients है यहाँ तक, ये बी सेक्शन अभी नहीं, अभी बी सेक्शन के बारे में बताऊंगा। यूनिट फोर का पार्ट ए तक, ठीक, आपको क्या करना है, कोशिश करनी है आपको ये देखिए पहला पार्ट जो है वो आराम से अगर आप खुद से नोट्स पढ़ो और फिर उसके कुछ तरीके देखो, याद करो और करने बैठो, तो अगर आप पूरा पूरा दिन देते हो और कुछ भी नहीं पढ़ रहे हो, सिर्फ और सिर्फ ODE पढ़ रहे हो, तो आप मेरे ख्याल से तीन से पाँच दिन में आप यूनिट वन ख़त्म कर सकते हो, ठीक, थ्री टू फाइव डेज़ बहुत हैं। अब उसके बाद अगर आप इस पे कमांड बना ले गए तो अगले पाँच दिन में मेरी बात मानिए आप आराम से यूनिट टू और यूनिट थ्री का आधा, या कह सकते हो आप अगर आप अगला दस दिन और ले लो ना, ये अगले पाँच ही दिन में मैं बता रहा हूँ आपको, सिर्फ पाँच दिन और लगेंगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ, सिर्फ पाँच दिन और लगेंगे। आप आराम से ये इतना पोर्शन और ये पूरा यहाँ तक का ख़त्म कर सकते हो, और फिर आपको ODE एकदम टिप्स पे होंगी, बहुत इजी रहेगा आपके लिए ODE को सॉल्व करना, ठीक। अब उसके बाद आती है ये, तो चलिए आपको कितना लगा, पाँच दिन इधर और पाँच दिन उधर, मान लेते हैं दस दिन। दस दिन में आपने आपकी नोट्स जो मैंने प्रोवाइड की हैं उससे आपने पूरा पढ़ लिया, सारे क्वेश्चन जितने भी उसमें सॉल्व थे उसको एक एटलीस्ट दो बार, इतने दिन दस दिन में आप सिर्फ और सिर्फ ODE पढ़ रहे हो, सुबह से लेकर शाम तक अगर बारह आवर्स देने पड़ेंगे अब आपको, इतना टाइम नहीं है, तो बारह घंटे अगर रोज़ दिए दस दिन में तो आराम से आप जो है ये ख़त्म कर सकते हो। इसका मतलब कि आप दो बार एटलीस्ट सारे क्वेश्चंस को लगा के सॉल्व कर चुके हो और जितनी भी थ्योरम्स हैं उनको रट चुके हो, थ्योरम्स आप थ्योरम्स आप रट चुके हो, ठीक। इतना काम आप कर चुके हो दस दिन में, जबकि आप बारह घंटे दे रहे हो। और मेरे ख्याल से ये दस से अंदर ही हो जाना चाहिए अगर आप सचमुच में बारह घंटे रोज़ दे रहे हो तो पढ़ने के। चार घंटा सुबह दे दो, चार घंटा दोपहर, चार घंटा शाम, ख़त्म, ठीक। फिर करना क्या है, जब आप फिर ODE ख़त्म करने के बाद जस्ट दस दिन के बाद आप एक दिन या दो दिन, एटलीस्ट दो, किसके लिए, ये रिवीजन के लिए। इसको रिवाइज कैसे करें इसका पूरा मैंने बताया है। तो रिवीजन आपको शुरू करना है एक्सरसाइज 7.3 और सेवन सिक्स पॉइंट सिक्स को रिवाइज करना है सबसे पहले आपको, ठीक। क्योंकि पढ़े तो अब आप पूरा हो, है ना, कुछ भी छूटा नहीं है। तो एक्सरसाइज 7.3 और 6.6 सबसे पहले रिवाइज करना है, क्योंकि इससे पाँच नंबर का एक क्वेश्चन आना तय है, ठीक। और सिर्फ शुरू के छः सवाल लगाने हैं इन दोनों एक्सरसाइजेस के, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक। और मेरी बात मानिए, आधे ज़्यादा सवाल तो इसमें सॉल्व ही है, मतलब शुरू के छः सवाल लगभग तो इसमें सॉल्व, सॉल्व करवा मैंने दिया ही है सॉल्व करके, बस आपको लगा के, हाँ क्वेश्चन पेपर में अगर अब वो सवाल आए तो आपकी जिम्मेदारी है कि वो आप कर ले जाओ, ठीक, क्योंकि अब आपको सॉल्व्ड मैंने क्वेश्चंस दिए हैं पूरे। फिर उसके बाद ये दोनों चैप्टर एक्सरसाइजेस को देखना है, फिर आपको सीधे आ जाना है चैप्टर 3.6 मतलब एक्सरसाइज 3.6 और 4.1 में। ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी और पिकार्ड्स मेथड आपको देखना है, इनके मेथड देखने हैं और क्वेश्चंस लगाने हैं, ठीक। इनमें से पाँच या दस नंबर का एक क्वेश्चन आना तय है हंड्रेड परसेंट। तो यहीं से आपके यहाँ पे पाँच और यहाँ पे दस पंद्रह नंबर तो आपके यहीं से फिक्स हो गए। फिर यहाँ से Newton's cooling law of cooling पढ़नी है, रेडियो एक्टिव डीके पढ़ना है, जनरल सोल्यूशन और सिंगुलर सोल्यूशन जो कि आपका एक्सरसाइज 4.3 जो अभी लास्ट में एकदम मैंने दिखाया था वो है, ठीक। तो वहाँ से आपको पढ़ना है। तो इन तीन टॉपिक को पढ़ने के बाद पाँच नंबर आपके और सिक्योर हो जाएंगे। जितने भी क्वेश्चंस हैं बस उतना कर लीजिए, और जितने 4.3 में क्वेश्चंस मैंने दिखाए थे उसको पढ़ के समझ के तैयार कर लेंगे अगर आप इन दस दिनों में, ठीक। तो पाँच नंबर आपके यहाँ से फिक्स हो गए। रिवीजन करने का बता रहा हूँ, उन दस दिन के बाद ये एक या दो दिन का जो रिवीजन है उसको कैसे देना है, ठीक।
फिर उसके बाद आपको देखना है एक्सरसाइज 2.9 या 2.10, ठीक। 2.9 और 2.10 क्या है आपकी, वो होगी ये I think जो होती है ना, एक मिनट रुक जाइए मैं बता रहा हूँ। बर्नौलीज के बाद कौन सी थी 2.10 में, first order but not first degree I think होगी है 2.9 और 2.10, solvable for y solvable for x, ये सब होगा, ठीक। तो ये आपको देखना है। फिर आपको 2.7 देखनी है, यानी कि क्या, बर्नौलीज इक्वेशन 2.6 और 7, ठीक। बर्नौलीज और लीनियर आपको सबसे पहले रिवाइज करनी है क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आ रहे हैं, अभी बताऊंगा। फिर 2.4 और 2.5 यानी एग्जैक्ट और नॉन एग्जैक्ट differential equations इसी में है। एग्जैक्ट की नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन आपको पढ़ लेनी है, 100% आएगा, ठीक। फिर एक्सरसाइज 2.2 में जो आर्टिकल ऑफ होमोजीनियस कोफिशिएंट्स है वो तैयार करने हैं, क्वेश्चन नंबर 5, 8, 9 और एग्जांपल 1.3 तैयार करने हैं, आइसोक्लाइंस तैयार कर लेना है, ठीक। देखिए कितना आपको कितना कुछ तैयार करना पड़ रहा है यूनिट 1 के लिए, और यूनिट 2, 3 और 4 के लिए कितना, बस इतना। तो देख रहे हैं ना यूनिट 1 पे क्यों मैंने जोर डाला, ठीक। 2.2 के आर्टिकल्स लगा लेने हैं, आइसोक्लाइन पढ़ लेना है। उसके बाद ये देखिए एक्सरसाइज 5.5 और 5.6 से जितने भी क्वेश्चन मेरी नोट्स में हैं, ठीक है ना, उसके अलावा आपको एक क्वेश्चन नहीं पढ़ने हैं, बस उतना पढ़ लीजिए। व्रॉन्स्कियंस की वो जो तीन थ्योरम थी, तीनों थ्योरम पढ़नी है, ठीक, प्लस थ्योरम ऑफ दिस, ये जो आपकी एक थ्योरम मैंने और इंपॉर्टेंट बताई थी रैंस्किन्स की तीन थ्योरम के बाद मैंने एक और आपको थ्योरम बताई थी ये, जिसमें ये आपका जनरल सोल्यूशन होता है, ये आपका एक कह सकते हैं वो, इसका नाम नहीं याद आ रहा, सी एफ वो होता है, और ये आपका पर्टिकुलर इंटीग्रल होता है, ठीक। तो ये वाली एक थ्योरम है आपकी, उसको पढ़नी है, ठीक। और फिर how to find C F of any differential equation whether roots are real और इमेजिनरी, ये आपको रिवाइज करना है, ठीक है। ये चीज़ आपको ये इसमें होगा, मैं बता रहा हूँ, ये, ये सब जो लिखा है ना, यही मैं रिवीजन करने के लिए, वो जो लास्ट में लिखा था, ये चीज़ जो बात की गई है, how to find C F of any differential equation, ठीक है ना, phi x whether the roots are real और इमेजिनरी, सी एफ को ही फाई एक्स कहते हैं, ठीक। तो जब रूट्स और रियल और इमेजिनरी होंगे तो यही सब की बात हो रही है, और इसीलिए इन सबको मैंने देखिए इतना खुद के लैंग्वेज में भी एक्सप्लेन करके समझने की कोशिश करने के लिए रखा हुआ है, ठीक। तो ये सब आपके काम आएंगे। ये देखिए जनरल सोल्यूशन होता है, है ना, तो इस तरह से है आपका, आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक। और फिर आता है आपका वेक्टर कैलकुलस। जब इतना चीज़ आप पढ़ लेंगे, ठीक, फिर आपका वेक्टर कैलकुलस से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट है। ये बहुत ही ईजी है, ठीक है ना। बस इसको आपको बस पढ़ते जाना है, ये सब कुछ नहीं है। कर्ल निकालने का तरीका, रोटेशनल वेक्टर कब होती है, है ना, और डायरेक्शनल डेरिवेटिव क्या होता है, ये सब कुछ नहीं पढ़ना है। बस इसके जो आपको क्वेश्चंस हैं, ये question number two, question number three, मतलब ये सब तो समझने के लिए पढ़ना ही होगा, बिना वो समझे क्वेश्चंस कर ही नहीं पाएंगे। तो एक बार रीड करना है इन सबको और फिर क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेनी है। एक बार या दो बार लगा के देख लीजिएगा इन सबके क्वेश्चंस, इनसे बाहर आपके क्वेश्चंस नहीं आने वाले। फिर ये गिने चुने आपके दस बारह क्वेश्चंस होंगे बस, और ये प्रीवियस ईयर के ही हैं, जबकि देखिए ढूंढ ढूंढ के लिखा गया है, इंपॉर्टेंट थ्योरम, ठीक है, ये सब। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे अपनी प्रिपरेशन करनी है, ठीक। काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए अभी आपके पास अगर देखें आज से तो लगभग दो महीना है, दो महीना यानी साठ दिन, सिक्सटी डेज़ हैं। आपको मैंने जितना बताया आप पंद्रह दिन में ODE आराम से तैयार कर सकते हो, ठीक। पंद्रह दिन में ODE तैयार कर सकते हो। अभी रियल का भी एनालिसिस बताऊंगा तो उसमें आपको पता लगेगा कि दस दिन, दस दिन में केवल और केवल रियल तैयार हो सकता है आपका। आपको थोड़ा सा लगेगा कि अरे ये क्या बात कह रहे हैं, लेकिन सिर्फ दस दिन में रियल तैयार हो सकता है, मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक। पंद्रह दिन में ODE तैयार हो सकता है, दस दिन में सिर्फ आपका रियल तैयार हो सकता है। ये टोटल हो गए पच्चीस दिन, बचे कितने आपके? पैंतीस दिन बचे, है ना। पच्चीस दिन आपके यूज्ड हो गए हैं और इसमें आपने ये दोनों तैयार कर लिया है। मैं ज्योमेट्री आपको बहुत पहले से ज्योमेट्री की चीज़ें आपको पढ़ा चुका हूँ, तो ज्योमेट्री मैं ये लेके चल रहा हूँ कि आपको अब ज़्यादा टाइम नहीं देना होगा, पढ़ा पढ़ाया होगा, सिर्फ पाँच दिन आपको ज्योमेट्री देनी होगी, ठीक। तो तीस दिन, ठीक है ना, में आप आराम से Maths अपनी पूरी कर सकते हो। बाकी के बचे हुए तीस दिन जो होंगे उनमें से आपको पंद्रह दिन में अपना PHYSICS तैयार करना है और पंद्रह दिन में आपको अपना थर्ड पेपर तैयार करना है, ठीक। तो आप समझ लीजिए कि अब आपके पास कितना टाइम है। ये जो पंद्रह दिन आपका PHYSICS का है और ये जो पंद्रह दिन आपका थर्ड पेपर का रहेगा, पंद्रह दिन में PHYSICS के तीन पेपर संभालने हैं, यानी हर पेपर में आपको पाँच दिन ही चाहिए बस, फाइव डेज, ठीक है ना। प्लस आपको रिवीजन भी तो करना होगा अगर एग्ज़ाम आपका बाईस मई से स्टार्ट होता है। बट मुझे जहाँ तक लगता है एग्ज़ाम स्टार्ट होने की डेट बाईस मई है, लेकिन आप लोगों के यानी बीएससी एक बाईस मई से बीए वीए के एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे, समझे। तो मेरा जो एग्ज़ाम था वो बोला गया था पाँच अगस्त से स्टार्ट होगा, बट मेरा जो बीएससी का तो पाँच अगस्त से लेके दस सितंबर तक तो आपके किसके चले थे? बीए के पेपर चले थे, लेकिन बीएससी वालों के दस सितंबर से चले थे। तो हम लोगों को लगभग लगभग पैंतीस दिन का बोनस मिल गया था, इस वजह से और थोड़ा आराम से सिलेबस कवर करके हम लोग अच्छा स्कोर ले आ पाए। आपका बोला गया है बाईस में से यूनिवर्सिटी पेपर लेने स्टार्ट करेगी, मे बी पता नहीं बीए का ले कि किसका ले, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है बीए का ही होगा। हम लोगों के पेपर जून मई के बाद जून जो आता है, जून में शायद होंगे। और अब की बार यूनिवर्सिटी मूड में लग रही है कि पेपर जल्दी कराने के, क्योंकि उसको सेशन मैनेज करना है, सेशन ज़्यादा लेट ना हो, इस वजह से जून में ही आपके जो है पेपर ख़त्म भी हो जाएंगे। दस सितंबर को स्टार्ट हुआ था, बीस सितंबर को हमारा पेपर ख़त्म भी हो गया था, ये बात आप याद रखिएगा। दस दिन में नौ पेपर दे के ख़त्म करवा दिए थे यूनिवर्सिटी ने। एक दिन का भी गैप, एक एक मतलब एक ही दिन का गैप मिला था, वो भी एक पेपर के लिए, बाकी ज़्यादातर पेपर लगातार हुए थे। जोड़ ही लीजिए दस दिन में नौ पेपर। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मेहनत करने की ज़रूरत है अब आपको। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पे हम समझाएंगे आपका रियल एनालिसिस को आपको कैसे टैकल करना है। और बस वो शायद लास्ट लेक्चर होगा और उसके बाद मैं अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी पर लगूंगा। तो चलिए तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। All the very best.